2009 में launch हुए Kepler telescope को हमारे Milky Way के एक सल्टेन पैच में लाको करोणों की तादाद में पाए जाने वाले stars और उनमें मिलने वाले exoplanet की research के लिए भेजा गया था ये exoplanet हमारे solar system में पाए जाने वाले planet से एकदम अलग है और इनमें से ज्यादा तर तो अर्थ से भी बड़े size के हैं लगबग Jupiter के size के ये exoplanet एक नहीं बल्गी दो सूरत के चक्कत लगाते हैं अगर हम में से कोई एक उस planet पे मौजूद हो तो उसे एक binary sunset देखने को मिलेगा पर Kepler ने अपने पूरे सफर में 2600 से भी ज्यादा exoplanet को discover किया पर उन में से कई planet tightly locked अपने parent stars है जिसका मतलब उन planet के एक surface पर हमेशा दिन और दूसरे पर हमेशा रात होती है जो इन planet को रहने लाइक नहीं बनाता है इस पर फूल वीडियो देखने के लिए पिन कॉमेंट में दिये के link को क्लिक करें